सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों को सूचित करना चाहेंगे कि निदेशालय उत्तराखंड से एक सरकारी आदेश आया है जो वहां की आंगनबाड़ी बहनों के बहुत ही काम का होगा, क्योंकि वहां पर आंगनबाड़ी बहनों को साड़ी के लिए और सूट के लिए पैसा दिया जाएगा। साथ ही साथ अच्छी बात यह है कि चाहे आंगनबाड़ी बहनें साड़ी पहने या सूट पहने, कई राज्यों में सूट पहनने को लेकर के जो है आदेश नहीं आते हैं, लेकिन यहां पर एक सरकारी आदेश निदेशालय से जारी हुआ है। जैसा कि आप देख रहे हैं, निदेशालय ये जो महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग उत्तराखंड राज्य से है, दो जनवरी का लेटर है नया नया, और सभी जिलों को, समस्त जिला कार्यक्रम अधिकारियों को उत्तराखंड में निदेशालय से सूचना भी भेज दी गई है कि वित्तीय वर्ष जो अब ये चल रहा है 2022 से 23 वाला, इसमें आंगनबाड़ी बहनों के लिए साड़ी या फिर सूट जो भी उनको अच्छा लगे उसके लिए वो क्रय करने के लिए मांग के संबंध में है। जिसमें कि आइए देखते हैं, पैसों की भी बात कर लेते हैं। लिखा है उपयुक्त विषयक जो है कृपया अवगत कराना है कि वित्तीय वर्ष 2022-23 में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका बहनें और मिनी बहनें, इनके लिए साड़ी और या फिर सूट के लिए क्रय करने के लिए माह नवंबर 2022 की मासिक प्रगति रिपोर्ट के आधार पर चौदह हजार तीन सौ सतहत्तर आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और चौदह हजार एक सौ उनतालीस आंगनबाड़ी सहायिकाओं, साथ ही चार हजार नौ सौ बयासी मिनी कार्यकर्ता बहनों, इस प्रकार कुल अगर बात की जाए तो तैंतीस हजार चार सौ अट्ठानवे आंगनबाड़ी कर्मियों, जिनमें कि सभी लोग शामिल हैं, इनमें दो साड़ी और जो है यहां पर या फिर सूट के लिए कितना, दो साड़ी या फिर सूट के लिए पैसे की बात हो रही है, तो चाहे दो साड़ी खरीद लो चाहे दो सूट खरीद लो, और 500 रुपया प्रति जो है साड़ी या सूट की दर से पैसा मिलेगा। अगर साड़ी खरीदनी है तो 500 रुपया प्रति साड़ी के हिसाब से, यानी दो साड़ी का 1000 रुपये हो गया। ऐसे ही दो सूट का प्रति सूट 500 के हिसाब से दिया है तो 1000 रुपया दो सूट के लिए हो गया। तो इतने का प्रावधान है। वित्तीय वर्ष 2022-23 में साड़ी सूट क्रय करने के लिए जनपद में संचालित बाल विकास परियोजनाओं में कार्य करने वाली आंगनबाड़ी बहनों, सहायिका बहनों, मिनी बहनों के लिए दो साड़ी या फिर दो सूट की मांग पत्र आपके स्तर से निम्न प्रारूप पर उपलब्ध कराया जाना अनिवार्य है। बहुत सी बहनों को दिक्कतें आती हैं, वो कहती हैं हम साड़ी नहीं पहनते हैं, सूट पहनती हैं, जिस वजह से जो है उनके सामने कई विभागीय जो है दिक्कतें बनी रहती हैं। जिसके चलते मैं कहना चाहूंगा कि अब आप जो है स्वतंत्र हैं उत्तराखंड में, खास तौर पर साड़ी पहनो या सूट पहनो।
दोनों के लिए यहां पर जिक्र कर दिया गया है। प्रारूप में क्या लिखा है वो देखो, क्रम संख्या का कॉलम है, जनपद के नाम का कॉलम है, परियोजना के नाम का कॉलम है और कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की कुल संख्या में जितने कितनों को साड़ी और कितनों को सूट देना है उनकी अलग अलग संख्या विभाग जिला अधिकारियों से यानी जिला कार्यक्रम अधिकारियों से डीपीओ लोगों से मांग रहा है। अब चूंकि संख्या नहीं मांगेंगे तो पता कैसे चलेगा कितनी बहनों को सूट चाहिए, कितनी बहनों को साड़ी चाहिए। तो साड़ी और सूट के लिए अलग अलग संख्याएं मांगी गई हैं। कार्यरत आंगनबाड़ी सहायिकाओं की कुल संख्या में से कितनों को साड़ी और कितनों को सूट दिया जाना है वो यहां पर संख्या मांगी जाएगी। साथ ही साथ कार्यरत मिनी कार्यकर्ताओं की कुल संख्या, कितनों को जो है यहां पर सूट और कितनों को साड़ी दिया जाना है, यानी सेविका बहनों का, सहायिका बहनों का और मिनी बहनों का, तीनों बहनों के लिए अलग अलग सूचना मांगी जा रही है। कौन कौन साड़ी पहनेगा, कौन कौन सूट पहनेगा, जिस बारे में विभागीय लोग आपसे उत्तराखंड में पूछेंगे किसको साड़ी चाहिए, किसको सूट चाहिए, और इस तरह से कुल योग फिर उसका दिया जाएगा और उस हिसाब से फिर बजट होगा। अब देखो, प्रत्येक कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका और मिनी, इनको दो साड़ी अथवा दो सूट दिया जाएगा। उपरोक्त प्रारूप पर प्रत्येक कार्यरत हेतु दो नग की मात्रा अनुसार मांग करें। आपको निर्देशित किया जाता है कि पात्र जो है यानी आप जो है पत्र प्राप्ति के तीन दिन के अंदर ही निर्धारित प्रारूप पर सूचना अपने अपने जिलों की साड़ी और सूट वाली मांग की जो है वो प्राथमिकता के आधार पर हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी पर भर करके उपलब्ध करवा दो। तो ये पूरा जानकारी उपनिदेशक जी ने जो है वहां पर मांगा है। डॉक्टर एस के सिंह हैं उत्तराखंड में, जिन्होंने कहा है। बहुत अच्छा लेटर निकला और ये रास्ते खोल रहा है तमाम अन्य राज्यों में भी, वहां पर भी बहनें मांग करें। देखो, जो जिसको कंफर्ट महसूस करता है वो पहने, क्या दिक्कत है, तो इस बारे में सोचना चाहिए। सुमन देवी बहन है जसपुर से, जिनके द्वारा एक ये सूचना भेजी गई। अन्य राज्यों की बहनों, आपका इस मामले में क्या ख्याल है, कमेंट में अपनी राय आप दे सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ यूपी की अगर बात करें कि अब बिना प्रवेश परीक्षा के होगा एमएससी नर्सिंग में दाखिला, तो जिनको भी इस तरह का करना है उनके लिए जानकारी काम की हो सकती है। इंटर विज्ञान में साठ फीसदी अंक हासिल करना जरूरी होगा। गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने ही आपका ये ट्विटर से ट्वीट किया है। इसमें लिखा है, निजी कॉलेजों की सीट खाली रह जाने के बाद अपनाई गई है नई तकनीकी और नई रणनीति। साथ ही इंटर विज्ञान में साठ फीसदी अंक हासिल करना होगा जरूरी। अमर उजाला ब्यूरो से यह खबर प्रकाशित की गई। बीएससी नर्सिंग में भी खाली हैं सीटें, जिसके बारे में भी यहां पर अवगत कराया गया। और आगे आपको बताना चाहेंगे, यहां पर गवर्नमेंट ऑफ यूपी का एक और ट्वीट आया, यूपीपीएससी पंद्रह दिन पहले ही मिल जाएगी भर्ती की जानकारी। तो यहां पर जो सोलह जनवरी से शुरू हो जाएगी नई वेबसाइट। मुख्य परीक्षा के पुराने पेपर भी आपको उपलब्ध हो जाएंगे। इसके बारे में एक और जानकारी तो यूपीपीएससी के बारे में आप देख लीजिएगा, 16 से शुरू हो जाएंगी नई वेबसाइट। बातें आ रही निकल करके, देश में विदेशी यूनिवर्सिटी के कैंपस खुलने का भी रास्ता साफ बताया जा रहा है। बताना चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी की नई वेबसाइट की लॉन्चिंग वैसे तो हो चुकी है, लेकिन इसकी शुरुआत 16 जनवरी से होगी। आयोग की नई वेबसाइट कई मायनों में खास होगी। किसी भर्ती का विज्ञापन जारी होने के 15 दिन पहले ही आयोग की वेबसाइट पर इसकी जानकारी मिल सकेगी। एक तरफ अभ्यर्थी जहां अपनी शिकायत का समयबद्ध निदान पा सकेंगे और वहीं उन्हें मेंस परीक्षाओं के पेपर, इंटरव्यू और चल रही परीक्षाओं की जानकारी भी मिल जाएगी। अभ्यर्थी जो है पिछली परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों के लिए दर दर भटकते थे और बाजार में मिलने वाले प्रश्न पत्रों के सही होने को लेकर के संशय भी बना रहता था। इस समस्या को भी ध्यान में रखते हुए आयोग ने यह फैसला लिया है। अभ्यर्थी वेबसाइट पर लोड इस प्रश्न पत्रों का प्रिंट ले सकेंगे, डाउनलोड भी कर सकेंगे। आयोग ने अपनी वेबसाइट पर चल रही परीक्षाओं की जानकारी भी उपलब्ध करवाने का फैसला किया है। भविष्य में होने वाली परीक्षाओं और इंटरव्यू की जानकारी भी अब वेबसाइट पर ही मिल सकेगी। वेबसाइट पर उन्नीस सौ सत्तासी से अब तक के पीसीएस टॉपर्स की लिस्ट और आयोग के सभी अध्यक्षों के नाम और उनका कार्यकाल भी उपलब्ध करवाया जाएगा। अभ्यर्थी अब अपनी शिकायत और समस्याओं के लिए आयोग की वेबसाइट का सहारा ले सकेंगे। वेबसाइट में एक ग्रीवांस और कंप्लेन कॉलम बनाया जाएगा। इसकी मदद से शिकायत करने वालों को एक जो है स्पेसिफिक नंबर मिल जाएगा और समयबद्ध तरीके से समस्याओं का समाधान भी हो सकेगा। तो बहुत ही अच्छा रहेगा इस नई वेबसाइट के थ्रू जो जो बताया जा रहा है, जैसे कि बच्चों को पुराने प्रीवियस ईयर वाले जो प्रश्न पत्र होते हैं कि कब किस परीक्षा में कब क्या पूछा गया, तो वो आपको दर दर भटक भटकना नहीं होगा, वो आपको वेबसाइट के माध्यम से बिल्कुल ओरिजिनल चीजें मिल जाएंगी। तो ये ज्यादा ही बेटर रहेगा। तो ये जो भी रहेगा वो खास रहेगा। 16 जनवरी से ये होने वाला है, इसीलिए मैंने आपको ये जानकारी साझा की है। उम्मीद करते हैं छोटा सा वीडियो आप सब भाई बहनों को पसंद आया होगा। जानकारी कुछ हटके भी आपको बीच-बीच में हम शामिल करते रहते हैं ताकि समय के साथ में आपको चीजों का और भी ज्ञान हो जाए। धन्यवाद।